लेकिन वहीं कांग्रेस में G20 के मुद्दे पर फूट भी साफ साफ नजर आ रही है। G20 के मौके पर कल राष्ट्रपति की तरफ से दिया गया डिनर, जिसमें कांग्रेस के कई मुख्यमंत्री नहीं आए, अजीबो गरीब बहाने सामने आए। राजस्थान के सीएम गहलोत नहीं पहुंचे, छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल नहीं पहुंचे, लेकिन इन सब के बीच हिमाचल के सीएम सुखविंदर सुक्खू मौजूद थे, वो पहुंचे इस डिनर में। और उस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैसे सुक्खू के साथ गर्मजोशी के साथ मिल रहे थे, कैसे अपने घर के सदस्य को बाहर विदेशी मेहमानों से मिलवा रहे थे, वो इन तस्वीरों को देखकर भाव क्लियर हो जाता है। वो तस्वीर बताने के लिए काफी है कि आप भले ही कितनी भी सियासत करते रहिए, भले ही आप कैसे ही एक दूसरे पर वार पलटवार करते रहिए, कांग्रेस बेशक ये भूल गई है कि आप मोदी विरोध नहीं कर रहे, आप देश का विरोध कर रहे हैं, ऐसे मौकों पर आपको सियासत नहीं करनी है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐसे मौकों पर सियासत को भूलकर ये बता रहे हैं कि हमारा देश है, हम सब साथ हैं और इसमें हर एक राज्य, हर एक सीएम की इतनी ही भूमिका है जितनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी मान रहे हैं, जितनी बाकी अपनी सरकार के मंत्रियों की मान रहे हैं। सरीश वाला जी, इसी फोटो का जिक्र भी आप बार-बार कर रहे थे, इसी फोटो को लेकर चर्चाएं हो रही है इस देश में कि सियासत का एक पहलू ये भी है, एक पहलू जहां आप हर एक मुद्दे को, हर एक छोटी-छोटी बात को मुद्दा बनाकर मोदी को घेर रहे हैं, देश को बदनाम कर रहे हैं, और एक तरफ ये तस्वीर जहां पीएम गर्मजोशी के साथ हर एक सीएम की मुलाकात करवा रहे हैं विदेशी मेहमानों से।
बिल्कुल, देखिए ये यही तस्वीर जो जो मैं बार बार कह रहा हूं कि ये सेल्फ गोल क्यों है, क्योंकि सियासत का एक वक्त होता है। आप सियासत करिए, आप मोदी साहब की बीजेपी की जबरदस्त मुखालिफत कीजिए, लेकिन ये वक्त नहीं था। ये तो जाकर, और वो तस्वीरें दिख रही हैं कि जो स्टालिन साहब आए वो भी इनके ही थे, इंडिया के हिस्सेदार हैं, लेकिन वो आए और वो आए तो देखिए उनको अलग थलग नहीं रखा, उनको जो बाइडन साहब से मुलाकात कराई, जितने और बड़े लोग थे उनसे मुलाकात कराई, खुद कांग्रेस के हिमाचल प्रदेश के उनको मोदी साहब गले में हाथ डाल के मिला रहे हैं, ममता बनर्जी आई, नीतीश कुमार आए, ये सब आलोचक हैं, ये सब नरेंद्र मोदी के खिलाफ हैं सियासत में।
हम्म।
लेकिन इतनी समझदारी है कि सियासत का एक वक्त होता है और एक वक्त जुड़ने का होता है। मैं समझता हूं कि यह समझदारी आना बहुत जरूरी है कि मुखालिफत सिर्फ मुखालिफत करने के खातिर करना ये फिर सियासत नहीं है, ये कुछ और है।
हम्म। हर्षवर्धन जी, ऐसा क्या है जो बात हिमाचल के सीएम को समझ में आ गई, एक छोटे से प्रदेश के सीएम को समझ में आ रही है, कांग्रेस से उनका भी ताल्लुक है, वो पहुंच रहे हैं डिनर में, लेकिन जो बड़े-बड़े राज्य हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, यहाँ के मुख्यमंत्री बहाना भी बना रहे हैं और बहाना ऐसा जिसकी पोल भी खुल रही है। ये सियासत और एक ये सियासत का पहलू जहां प्रधानमंत्री घर के बड़े होते हुए, घर के बड़े होने का की भूमिका निभाते हुए मिलवा रहे हैं विदेशी मेहमानों से, किनसे मिलिए, ये हिमाचल प्रदेश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये दोनों तस्वीरें बहुत भिन्न हैं एक दूसरे से।
नहीं, मुझे लगता है कि इसमें बहुत आश्चर्य जैसा नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब ऐसे किसी भी कार्यक्रम में होते हैं तो उनकी जो भूमिका है, जिसको हम फेडरल स्ट्रक्चर में एक देश के प्रधानमंत्री की भूमिका होती है, उस भूमिका में वो होते हैं। और आपको ध्यान में होगा, इसके पहले किसी और सरकार, किसी और प्रधानमंत्री ने इस तरह से तो नहीं कहा था। उन्होंने टीम इंडिया शब्द दिया था। उन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री, पूरा मंत्रिमंडल भारत सरकार का और राज्यों के मुख्यमंत्री और उनकी पूरी जो सरकार है। तो बड़ा स्पष्ट है कि आप बिना, जिसको कहते हैं ना राज्यों का संघ कहते हैं, तो ये वाला संघ है। राहुल जी को भी थोड़ा समझना चाहिए, पढ़ना लिखना चाहिए इस बारे में। लेकिन मेरी तो अब चिंता बढ़ गई है। मैं तो अब अभी देवेंद्र जी से सवाल पूछने जा रहा हूं और ये बता पाए तो बड़ा अच्छा होगा, क्योंकि देखिए अब तो पॉलिटिकल मामला हो गया। बघेल जी और गहलोत जी का मसला थोड़ा दूसरा है, वो भी क्या है, चुनाव में जाने वाले हैं। अगर ज्यादा गड़बड़ करेंगे तो गांधी परिवार उनको फिर आउट कर देगा, उनके लिए संकट समझिए आप, तो वो इसलिए नहीं आए। वरना क्या गहलोत जी नहीं आना चाहेंगे इतना once in a life time opportunity में, क्या बघेल जी नहीं आना चाहेंगे? दोनों बड़े नेता हैं भाई, और कांग्रेस के लिहाज से बड़ा अच्छा अवसर होता कि उनके दो मुख्यमंत्री दुनिया के बड़े नेताओं को अपनी बात बताते। अब तो मेरे मन में यह प्रश्न है कि सुक्खू जी, जिनको बाद में गांधी परिवार का समर्थन मिल गया था, अब वो टिकेंगे कि नहीं टिकेंगे? क्योंकि सुक्खू जी तो आगे संघ की जो असली मूल भावना है उसका ध्यान रखने वाले, और राहुल गांधी जी को जो संघ समझ में आता है वो यूरोपीय यूनियन वाला संघ समझ में आता है, तो कितने दिन तक चलेंगे?
जी।
देवेंद्र जी सवाल।
नहीं, मैं।